तो क्याल चाल भाई लोग कैसे हूँ आप लोगो राज इस वीडियो के अंदर हम सब बाते करने वाले हैं भाई सच में काफी दिनों बाद होनर की किसी फोन के बारे में चुकि जैसे कि आप लोग अपने स्क्रीन के सामने देख पा रहे हूँ वैसे एक डेडिकेटिड वीडियो के अंदर भी मैं आपको बताया था कि हॉनर वाले बेसिकली अपने नय फोन हॉनर 50 और 50 प्रो को ओफिसली लाँच करने वाले हैं अब वैसे इस बर कमाल की बात तो यहाँ पर यह इन फोन के साथ कि इस बर आपको बिडियो के बारे में आज इस वीडियो के अंदर हम सब बाते काने वाले हैं तो श्राइड करते हैं फिर बिनो के बिक्वास की जलिए से इस वीडियो को मैं होरी शभूर आप लोग देख रहे होरी शफट है तो वीडियो में आगी बढ़ने से पहले दोस्त सबसे पहले मैं आपको बिताना चाहूँगा खासकर जीन लोगों को अभी तक ये बात पता नहीं चली है कि अब से यार Huawei और Honor अलग-अलग companies हो चुकी है और Huawei के साथ अभी भी ये Play Services वाला issue है लेकिन फाइनली यहाँ पे Honor वाले Play Services को वापस लेके आ चुके है इवन यार यह तो Qualcomm वाले SoC's की उपर move भी कर दी है मतलब जैसे कि हम सब जानते कि इससे पहले Huawei और Honor की जितने phones थे वो आये करते थे बेसिकली इनके खुद के in-house SoC's के साथ Kirin SoC's की यहाँ पे में बाते कर रहा हूँ लेकिन दोस्त मैं आपको बताना चाहूँगा पिछले कुछ महनों से और खासकर Honor के phones के साथ आपको Qualcomm के SoC's use में लाए हुए देखनी को मिल जा रहे है अब जहां तक बाती आती है Qualcomm Snapdragon 778G की तो यह बात मैंने आपको पिछली वीडियो के इंदर भी बताया था कि Honor 50 पहला phone हो सकता है जहां पे आपको यह SoC फीचर होता हुआ देखनी को मिल जाए अब वैसे दोस्त यह SoC कितना कमाल का होने वाला है तो दोस्त इस phone के साथ no doubt आपको Qualcomm 7888 SoC का सपोर्ट देखनी को मिल जाएगा क्योंकि अगें यह company की तरफ से आने वाला एक Flexip SoC है तो हाँ भीया देखो एक बात तो confirm है कि performance के मामरे में यह दोनी phones काफी कमाल के होने वाले है अब बात ये कर लेते है Honor 50 series के साथ मिले वाली दूसरे काफी कमाल के feature के बारे में अब जैसे कि हम सब जानते है Huawei के phones और खासकर Honor के phones भी भाई साथ अपने काफी कमाल के cameras के बारे में जाने जाते हैं तो cameras के बामने में तो फिलहाल specifications नहीं निकल किया है लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा सच में दोस्त इन phones के साथ आपको cameras काफी कमाल के देखने को मिले वाले है और बाकी तो भाई साथ आप लोग अपने screen के सामने इन live images को तो देखी पा रहे हो जो की सच में काफी ज़्यादा premium नजर आ रहे है और ये बात तो कहनी पड़ेगी कि phone looks के मामने में भाई काफी कमाल के नजर आ रहे है अब जहां तक बात ही आती है battery की department की तो जैसे कि आप लोग अपने screen के सामने देख पा रहे हो इन phones के साथ आपको 4500 से 5000 mh की battery का support देखनी को मिल सकता है और honor 50 के साथ यहाँ पे आपको 65 watt का charger और साथ honor 50 pro के साथ यहाँ पे आपको 120 या फिर 100 watt का charger out of the box देखनी को मिल जाएगा खेर ये वाली बात देखने वाली होगी और भाया सबसे good news तो इन phones के साथ यहाँ पे यही है कि इन phones के साथ finally हमें Google के play services का support देखनी को मिल जाएगा जिसकी बज़े से सच में यार ये phones काफी awesome हो जाएगे बाकी pricing और बाकी की details मैं आपको आने वाले वीडियोस में बता दूँगा जब भी इन phones के बारे में कुछ भी नयान निकल की आएगा और तब तक के लिए भाई साब subscribe कर लो इस चैनल को ऐसे और काफी कमाल के tech वीडियोस देखने के लिए notification बेल को अफकोस थबा के वीडियो पसंद आई है तो एक like चपकाना बिल्कुल भी मैं भूला और चलो फिर मैं मिलता है आप लोगे से किसी और वीडियो पे तब तक के लिए बाई